नमस्कार दोस्तो अभी अभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी बिद ब्रक्यूने जिस वक्त आ रही है पूरा का पूरा देश अंधिरे में डूब गया है बलेक आउट की चेतावनी जारी कर दी है पिछले तेन दिन से पाकिस्तान में बिजली नहीं आ रही है जिसके चलते लोगों का जन्जीवन भुरी तरीके से अस्ट विस्त हो गया है यहां मेट्रो, ट्रेन, बजार, दुकान सब कुछ दुस्तो समय से पहले ही बंद हो रहे हैं दुस्तो फैक्टियां तक बंद हैं जिसके चलते पाकिस्तान के अंदर हाहा कार मच रहा है पहले ही पाकिस्तान आर्थिक संकट से जूज रहा है लेकिन इन सब के वीच में दुस्तो पाकिस्तान के अंदर बिजली ब्लेक आउट हो गया है यहां पावर ग्रिड फैल हो गया है जिसके चलते पूरे पाकिस्तान के अंदर बिजली अस्ता ठप हो गई है और कामकाज भी भुरी तरीकी से पिर्वावित हुआ है सरकार सभी लोगों से अपील कर रही है कि समय से पहले ही आप मॉल, दुकान, बजार बंद कर दें क्योंकि रात के समय बिजली अस्ता नहीं है पाकिस्तान के अंदर इस समय सब कुछ अस्त विस्त हो गया है फैक्ट्रिया बंद है, बजार, मॉल, दुकान, साम से पहले ही बंद हो जाते है मैट्र और ट्रेनों पर भी इसका असर देखने को मिल रहा है आपको वतादू, पाकिस्तान इस समय आर्थिक संकट से जूज रहा है पाकिस्तान के अंदर 2022 में प्राकर्तिक आपदाने बहंकर से अती बहंकर तबाई मताई है इतनी जवर्दस्त तबाई मची है कि एक हजार से जादा लोग की मोतोई थी लाखो घर खतम होगे थे, लाखो लोग बेगर होगे थे और दोस्तो लाखो जानवरों की मोतो गई थी 2022 के अंदर कुदरत का कहर देखने को मिला था पाकिस्तान के अंदर उसके बाद में लगातार पाकिस्तान की एस्तिती बिगड़ती जा रही थी अभी कुछ दिन पहले ही दूस्तो यहां आटी की किलत देखने को मिल रही थी लेकिन अब भिजली की किलत सामने आ गई है तो दोस्तो बहुती भड़ी खबर इस वक्त आ रही है सबसे ज़्यादा भेंकर तबही समय पाकिस्तान के अंदर देखने को मिल रही है पाकिस्तान में बलेक आउट हो गया है तो अलट रही है अपनी राय कोमेंट में लिखें चैनल को सब्सक्राइब करें